जोदिशास्त्र में 12 राश्यों का जिक्र होता है वतादें आपको राशी के अनुसार व्यक्ति के सभाव और भविशे से जुड़ी कई जानकारियां प्राप्त की जा सकती हैं वहीं आज हुआ अपने इस रपोर्ट में बात करने जा रहे हैं इन्हें दो राश्यों की जिन पर महादेव की विशेश ख्रपा है इन्हें राश्यों की चमकेगी किस्मत जहां बतादें आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलने का योग बन रहा है बिजनस में कोई बड़ी कारीव कर सकते हैं आपकी सेल्री बढ़ सकती है इसके साथ ही बिजनस में आपको बहुत ज्यादा लाभ मिलने का योग बन रहा है यदि आप नवेश करना चाहते हैं तो बड़ों से सलाह मित्रों से सलाह में अच्छए कर अपनी विवेक के अनुसार अपनी समझ के अनुसा तो लगन के साथ कारे करेंगे सफलता जरूर मिलेगे बतादे आपको ग्रहों के चाल में परवर्तन होता रहता है जिसे मनुष्य के जीवन में कहीता है कि बतलाव देखने को मिलते हैं जैसा के इमने बताया जो तिशासर में 12 राश्यों का जिक्रू होता है बता दें आपको ग्रहों के चाल में परवर्तन का सीधा प्रभाव इन 12 राश्यों पर पड़ता है तो वहीं बता दें आपको इन दो राश्यों के लिए बहुत जादा लाभ मिलने का योग बन रहा है इनकी किस्मत चमकेगी तो चले बताते हैं आपको ये दो भाग गेशाली राश्यों कौन कौन सी है ये दो भाग गेशाली राश्यों है मेश राशी और सिंग राशी बता दें आपको हमें पूरी जानकारी वेबसाइट से और अने जगों से प्राप्त हुए है चले फिर से बता देते हैं ये दो भाग इशाली राशिया कौन कौन सी हैं दो भाग इशाली राशिया है मेश राशि और सिंग राशि चले फिर से बता देते हैं ये दो भाग इशाली राशिया कौन कौन सी हैं दो भाग इशाली राशिया है मेश राशिय और सिंग राशिय जानकारी कैसे लगए आप में कब इंट बॉक्स में कब इंकर जड़र बताएं नेक्स्ट राइन स्प्रेच्छल्क रिपोर्ट